अब आप कि अब कि अब कि अब एक बार फिर से हमारे यूटीब चैनल में आपका सुववित करते हैं इस्टुनेंट हाँ इस वीडियो में हम सुवड पर लेवारे हैं अध्यार 4 पर आधारे वीवित प्रश्णाम लेए आपकेटे में आप देखना चाहते हैं तो परकेट़े में दरहाखेव बड़ी रहे हैं इसमें कि कोशन न्हीं है में कोशन पर फर्स्ट कर रहा है कि इससी दिखीजिए कि सार्णिक x sin theta cos theta minus sin theta cos theta minus x 1 1x theta से सोतंत रहें दीखें सिंपल से यहाँ पर x sin theta cos theta minus sin theta cos theta minus x 1 1m x इसमें कहरें कि इस सिद्गीजी कि सार्णिक का मान है वह theta से सौतंत्र है मतलब इसमें इस वाले equation में theta होगा ही नहीं गई यह में सिद्ध करना है तो दीखें सिंपल सागर इसको expand करते हैं यह delta ले देते इसको अजर इसको expand करेंगे तो तो ख़िर वह कॉलम में extension यह आरवन के सापश कर देते हैं किसको सापश आरवन के सापश इसका परसार करते हैं ने कि आरवन के सापश परसार करेंगे यह प्लस माइनस और यह प्लस होगा आपका विआ अजर एक्स इसको चुपा देंगे और एस को चुपा देंगे मैंश कर एक्स वरन उन और एक्स कि अच्छा माइनसों का साइन त्यीता सीछ आज अब यहां-पैंonde को समण प्लसे आता प्लस ऊंस आझ्छाईगा आवन और हम एगा uh जबस कोस्टेटा लें प्लस कोस्टेटा उस्टेटा ने की अगल खुपा दिए मैनेस साइन तीट एक सा एक स्वाइथ और यह भाइन है क्लिए नो हम इसको multiply करदें, cross multiply, minus x का square, और minus का 1, ठीक, चलिए, minus का sin theta, और यहाँ पे cross multiply करें, तो minus x sin theta, minus का cos theta, ठीक है, plus, यहाँ पे cos theta, cross multiply करेंगे, तो minus sin theta, और minus minus plus x cos theta, ठीक है, अच्छा, इसका अंदर multiply करदें, इसका अंदर multiply करें, तो minus ka x क्यूब, minus का x, और यहाँ जाएगा, minus minus plus x sin square theta, इसकी multiply करेंगे, तो plus cos theta into sin theta, इसका अंदर multiply करेंगे, तो minus sin theta into cos theta, और यहाँ पे जाएगा, plus x cos square theta, लगिए, प्लस माइनस में, यह cancel out हो जाएगा, इसको cancel out कर देंगे माइनस का X3 माइनस का X और इन दोनों में से देखी गें तो 。 इसमें से X अले लिए सब लेगे साइन सकवार थीटा प्लस सबस्बार थीटा इसका वही हो जो जाएगा जिससी ही इस स्छर्वारेस का X Q लिए जो एक्सप्रेशन है इस एक्सप्रेशन इम देखेगे ज़第ुटा नहीं ना तो साइं तीडाए ना कॉस तीडान तě्नि पेक्सशन ना कियो यह है dalam है 3 स्थें तांत्र है क्या है, यह त्टिता से, सौर्तंत्र है, इंडिबेंडिनिट है, व्टिता से, ठीक है, किलिए है, आते हैं, नेक्स्ट कोश्टन पर, let's see, नेक्स्ट कोश्टन, देखे, question number second, screenshot लेते रहना आप, यहां आप note करते चलना, question number second अपने book में देखिए, देरेका है, सांडे का परसार किये बिना दिखाये कि, A, B, C, A square, B square, C square, B, C, C, A, और A, B, का determinant, is equal to, 1, 1, 1, A square, B square, C square, A cube, B cube, और C cube, केरें कि, बिना परसार किये, यह दिखाना है आपको, चीक है, तो देखिए, इसको दिखाने के लिए, simple, इसी logic यह उस करेंगे, क्या logic यह उस कर सकते हैं, वो देखते हैं, चीक है, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, LHS ले लेते हैं, LHS is equal to A, B, C, A square, B square, C square, B, C, C, A, A, B, चीक है, तो इसमें हम क्या करेंगे, R1 में, R1 में, A, R2 में, B, तथा R3 में, C से गुणा कर देते हैं, चीक है, इसमें A, इसमें B, इसमें C से गुणा कर देंगे, तो यह जगा 1 by A, B, C, जिससे गुणा करेंगे, वो बाहर रहेगा डिबाइड में, चीक है, 1 by A, B, C, इसमें A से गुणा कर देंगे, इसमें, यह मारा C3 कॉलम है, तो इस C3 कॉलम में से हमारा कॉमान हा रहा है, A, B, C, इसमें से कॉमान लेजिएंगे, तो यह जगा, A, B, C, डिवाइड़ बाइड़ ए, B, C, और यह जगा, इसमें हम करेंगे, चेंज कर दें, तो रहो अर पॉलम को, मतबद C2 और C3 को चेंज करते हैं, इंटरचेंज करते हैं, जब भी इंटरचेंज करेंगे, तो डिटर्मिनिट का जब वाइलू है, वो नेगिटिव हो जाएगा, यह नेगिटिव आफ, A स्कॉर, B स्कॉर, C स्क स्कॉर, 1, 1, 1, 1, अलिए에 एक्यू, B स्कॉर, C, Q, अगें इहां पर एको थो, मतब इंटरचेंज करेंगे, C1 से, तो डिके, अगें इहां पर इंटरचेंज करेंएं, तो डिटिव हो गोर नेगिटिव-inging मतल की जाएगा, वो जाएगा, तो 111, A स्कॉर, B स्कॉर, C स्कॉर एक्यूब, बीक्यूब और सीक्यूब, ठीक है, इसे को डूट गए जाएगा ये, आरेचेस, ये हमें क्यों करना था, प्रूब करना था, बिना, साथे को, एक्सपेंड कियें, ठीक है, क्ये बनाने क्या है रहा है जिसका, गुर्ण धरमुगा यूज करना है, ठीक है, इसके का मांगेत किजिए, कि जब कॉस अलफा, कॉस बीटा, कॉस अलफा, साइन बीटा, और माइनस का साइन अलफा, माइनस का साइन बीटा, और ये जब कॉस बीटा, ये जिरो, और ये जब साइन अलफा, कॉस बीटा, कॉस अलफा साइन बीटा साइन अलफा यह साइन अलफा साइन बीटा अर यह जग वास अलफा इसका मैं मान निकालना है क्या मान गयत किजी तो इसको एक्सपेंड कर देते हैं लगी सिंपल सी बात है इसको एक्सपेंड करते हैं टो उसको सपेंड करते हैं टो सीवर्म आसे वन के साइए कुछ कमन लिया एक अ अर नहीं कुछ कर सकता तो depend करना सही सबस्क्राइब दिन्टा हो जाएगा दिए के सब्दें लीड़ा में लांक अपर्श है ॡ यह सब्स्टेस करते हैं कि यह रख्ण गॉल्च काइब अपरशिया अब सब्स्क्राइं तो एज क्या अब प्लस माइन साइनल्फा माइनस का سाइन वे इसको अर इसको जपा देंगे तो माइनस का साइन बीटा साइन अलफा कॉस बीटा कॉस बीटा साइन अलफा साइन बीटा चीक है चलिए zero के साइन करेंगे तो zero minus का zero zero से multiply करता है तो zero ही रहता उसके कोँज चेंज За सायल पीटा साइन बीटा हैं śin नीचय और कॉस मेता है 1 waarों सका हैं यहां इस इहां पर पनीगते हैं इन दुनों इसमें से सब्सक्राइब सकत है साइन रेकाइज लिए लिए खौक्छ उसमेद इसमेद को क्योंगे करेंगे जिए मिल्टिप्ला अब विए और sin तो common आगे जाता है, ठीक, plus, तो easy रहेगा न, इसलिए मैंने common ले दिए, अब देखे, यहाँ पर simply, इसमें से cos है, इसमें भी cos है, cos common आगे, तो plus का, cos square alpha common हो जाएगा, मतब, cos common आगे जागा, तो cos square alpha हो जाएगा, इससे multiply करेंगे तो, यहाँ पर मचेगा, cos beta, cos beta की multiply करेंगे, तो cos square बीटा और इसके से मिल्टिप्लाइगें तो minus और minus plus sin square बीटा तेके इसमें से minus को मानेगा तो minus minus यह जाओ plus sin square alpha और यह जाएगा मारा sin square बीटा plus cos square बीटा और यहाँ पर plus cos square alpha इंटू इसका value कितना जाएगा? वहाँ जाएगा. चलिए? अब यहाँ पर sin square बीटा प्लस cos square बीटा इसका value कितना जाएगा? यह बन हो जाएगा ते जाएगा sin square alpha plus cos square alpha is equal to 1 तो इसका जो मान है वह कितना जाएगा? 1 जाएगा. तो I hope अपको यह समझ में आ गया होगा. तो चलिए? आज की वीडियो में बस इतना ही. नेक्स्ट वीडियो में हम one word बाकी जितने भी question है, सारे question को solve करेंगे. तो बाकी question में 4 most important है, question में 5 most important है. जितने भी वीडियो के question है, सारे important है, तो please जो भी वीडियो में वीडियो में वीडियो के लिए upload करूँगा. तो सारे वीडियो को जब्दी देखना और सुरू से लेके last तक जरूर देखना. कहीं भी वीडियो को skip मत करना, क्योंकि वीडियो को skip करने का मतलब है, कि आपका knowledge skip हो जाए. ठीक है? और मैं आपसे request करना चाहूँगा कि प्लीज इस वीडियो को अगर अपने like की नहीं किया है, तो please like कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ share जरू करिए, चैनल पर ना है तो please चैनल को subscribe करेंगे, तो definitely मैं guarantee से कह सकता हूँ कि आपके 95 plus marks में math में और physics में दिलांगा, इतनी अच्छी preparations कराऊंगा, मैं math और physics में, ताकि आपके जो marks हैं, दोनों में 95 plus score कर सके, definitely guarantee के साथ, तो चलिए, फिर मिलता है, नए वीडियो में, नए lectures में, तब तक के लिए जाए.